यूजी सी ने कहा परिक्षाइं ना होने से उठेगा डिगरी की बेदिता पर सबाल सभी राज्ये कराएं फाइनल येर की एकजाम नमस्कार दोस्तों मैं कवीता और आप सभी का मेरे यूटूब चैनल कवीता इजयर पर बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत हैं जैसा कि थंब करतें यूजी सी यूनिवरस्टी एकजाम गाइडलाइन्स 2020 विश्व विद्याले अनुदान आयोग यूजी सी के सची प्रोफेसर रजनीज जैन ने गुरुबार को कहा कि अगर हम फाइनल येर के चात्रों की परिक्षाइं नहीं कराएंगे तो इससे उनकी डिगरी की ब की परिक्षा कराना संभब नहीं था इसलिए 30 सितंबर तक परिक्षा कराने की गाइडलाइन्स दी गई है न्यूज एजनसी ए एन आई से बातचित के दोरान उन्होंने कहा कि यूनिवरस्टी और कॉलेज ऑनलाइन आफलाइन या ब्लेंडर किसी भी मोड से परिक्षाइं आयोजित कर सकते हैं परिक्षाइं आयोजित करने की गाइडलाइन स्वास्ते मंत्राले द्वारा सुझाई गई मानक संचालन प्रक्रिया एस ओपी के अधार पर ही जारी की गई है जिसकी जानकारी मैं पूर में आपको दे चुकी हूं सभी राज्ये कराएं फाइनल येर क चातरों की परिक्षाँ जरूर कराएं उन्होंने कहा हमें पता चला है कि कई राज्यों ने अपने यहां के विश्मे बिद्यालों की परिक्षाइं रत कर दी हैं लेकिन देश में उच्छ शिक्षास्तर में एक रूपता होना बह PAC जरूरी है इसलिए इसी गाइडलाइन स् और पोस्ट ग्रेजुएशन के फाइनल येर के students की परिक्षाँ कराना काफी जरूरी है हाला कि students की सुरक्षा और उनका स्वास्ते भी हमारी प्रमुक चिंता है हालातों को देखते हुए ही हमने तै जै किया है कि सिर्फ mu का के एकजाम होंगे जैन ने कहा कि अगर कोई स्टूरेंट सितंबर में आयोजित होने वाली परिक्षाओं में नहीं बैठ पाता है तो यूनिवस्टी ऐसे छात्रों के लिए स्पेशल एकजाम करवाईगी लास्ट ओफ आल जैन ने कहा अगर आप दुनिया के अन्य देशों की और देखोगे तो हर वेस्ट यूनिवस्टी में परिक्षाओं आयोजित की गई है आप अमेरिका यूएस कनाड़ा जर्मनी ऑस्ट्रेलिया सिंगापूर की यूनिवस्टी के तरह देख सकते हैं स्टूडन्स को परिक्षा देने के लिए ऑनलाइन समेत टेक होम जैसे ऑप स्टूशन लेंगे या प्लेस्मेंट लेंगे तो धन्य बाद